हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा mirae asset tax saver fund direct growth के बारे में। इसमें हम लोग देखेंगे कि जो mirae asset tax saver fund direct growth है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर क्या रिटर्न दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा mirae asset tax saver fund direct growth के अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और यदि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अभी के मार्केट के हिसाब से आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो बात कर लेते हैं हम लोग इसका पिछला एक साल का रिटर्न। तो पिछले एक साल में लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। तीन साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में बाईस परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। पाँच साल में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो अठारह परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है और एनुअल रिटर्न देखें तो साढ़े अठारह परसेंट के आसपास एनुअल रिटर्न आपको देखने को मिलेगा mirae asset tax saver fund direct growth के अंदर। अब इसका हम लोग एनएवी की बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है अड़तीस रुपया तीस पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये four star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप फाइव हंड्रेड लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है सत्रह हज़ार नौ सौ पचासी करोड़ का। अब हम लोग इसका रिटर्न कैलकुलेटर देखते हैं। रिटर्न कैलकुलेटर में देखेंगे कि यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया मंथ एसआईपी कर रहे हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं हम लोग पिछले एक साल का। तो एक साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलेगा तिरसठ हज़ार तीन सौ बारह रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलेगा दो लाख बारह हज़ार चार सौ अठारह रुपया। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा तीन लाख रुपया, आपको मिलेगा चार लाख तिरसठ हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपया। अब हम लोग इसके अंदर होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो सिक्सटी थ्री स्टॉक लिस्टेड है, जिसमें से टॉप टेन पे हम लोग बात कर लेते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है H D F C bank limited, I C I C bank limited, state bank of India, चौथा इन्फोसिस लिमिटेड, पांचवा रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड, छठा एक्सिस बैंक लिमिटेड, सातवां H C L technology limited, आठवां लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड, नौवां एन टी पी सी लिमिटेड और दसवां भारती एयरटेल लिमिटेड। तो ये टोटल टॉप टेन स्टॉक इसके अंदर लिस्टेड है। ऐसे इस म्यूचुअल फंड के अंदर जो स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल सिक्सटी थ्री स्टॉक लिस्टेड है। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात कर लेते हैं तो एक साल के अंदर जो फंड रिटर्न है वो ग्यारह का है, तीन साल में बाईस पॉइंट तीन, पाँच साल में अठारह पॉइंट एक और एनुअल देखा जाए तो अठारह पॉइंट छः का। वहीं पे कैटेगरी एवरेज में देखते हैं तो एक साल में दस पॉइंट नौ, तीन साल में इक्कीस पॉइंट दो, पाँच साल में चौदह पॉइंट छः का।
रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें तो एक साल में सत्रहवें नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में उन्नीसवें नंबर पे रैंक करता है और पाँच साल में ये चौथे नंबर पे रैंक करता है। अब इसी के आसपास यदि हम सिमिलर फंड्स देखें तो कौन कौन सा है इसके आसपास सिमिलर फंड्स, उसके बारे में देखते हैं। तो quant tax plan direct growth, Bandhan tax advantage direct plan growth, Parag Parikh tax saver fund direct growth, Kotak elss tax saver fund direct growth, Canara Robeco equity tax saver direct growth. तो इतने सारे इसके आसपास जो है इसके सिमिलर फंड्स है। अब हम लोग इसकी expensive ratio, exit load and tax की बात कर लेते हैं। तो इसका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वह है 0.65% का। एग्जिट लोड नील है, किसी भी प्रकार का एग्जिट लोड नहीं है यहाँ पे। स्टाम्प ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी है 0.005%। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया mirae asset tax saver fund direct growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।